Swarangini, Swarangini the music book of Sangeet Pravah world. अगर आप ख़रीदना चाहते हैं एक ऐसी किताब जिसके ज़रिए आप घर बैठे संगीत सीख सकें और पूरा, जिसमें कि आपकी रागें भी आएँ, अलंकार भी आएँ, तालें आएँ, अलग अलग Harmonium टेक्निक्स आएँ और बंदिशें आएँ, बड़े ख्याल, छोटे ख्याल, आलाप तान सब आए, that scale का नॉलेज अगर आपको मिले तो ये वीडियो पूरा देखिए। और मैं आपको आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ मेरे पिता गुरु Pandit Avadhkishor Pandey द्वारा संकलित की गई किताब, उनके द्वारा रचित की गई ये किताब जिसका नाम है Swarangini the music book of Sangeet Pravah world. Komal Gandhar, your riyaz partner. रागें सीखनी हो, पियानो गुरु का इस्तेमाल करना हो, स्वयं रियाज करना हो, थाटों का रियाज करना हो, अलंकारों का, पलटों का, हर प्रकार का रियाज इसमें अवेलेबल है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी डाउनलोड कीजिए कोमल गंधार।
जो जिंदगी बची है उसे मत गंवाइए, जो जिंदगी बची है उसे मत गंवाइए। बेहतर ये है कि आप मुझे भूल जाइए, जो जिंदगी बची है।
खुदरंग जौन एलिया साहब की लिखी गई ये बहुत ही खूबसूरत गज़ल, आप पढ़िएगा ज़रूर इसे, और मेरी ही कॉम्पोजिशन है, जल्द आप सुनेंगे Master Nishad प्रोडक्शंस पे। तो आइए अब बात करते हैं Swarangini the music book of Sangeet Pravah world के बारे में। इस टॉपिक पर मैं बहुत वीडियोस पहले भी बना चुका हूँ। आप सभी जानते हैं कि बहुत सालों पहले मेरे पिताजी ने ये आ, किताब रची थी। इसमें जो जो चीज़ें हैं वो कंपाइल करी थी, खुद क्रिएट करी थी। तब से लेकर आज तक ये किताब धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, एक ग्रंथ बन चुका है अब ये, अगर मैं उनकी भाषा में कहूँ तो, क्योंकि इसमें इतनी सारी चीज़ें हैं जो किसी आपको नॉर्मल music learning बुक में नहीं मिलेगी। ये काफ़ी, अगर मोटी कहूँ तो बहुत पेजेस इसमें ऐड हो चुके हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हमने इसमें ऐड करी हैं। धीरे धीरे इसके अलग अलग वर्जन्स निकलते रहते हैं। तो ये जो वीडियो है मैं उसके लेटेस्ट वर्जन के बारे में आपको बताने के लिए बना रहा हूँ कि आज की तारीख़ में कौन सा वर्जन उसका चल रहा है, क्योंकि उसमें काफ़ी चीज़ें ऐड हो चुकी हैं। तो अगर उसे आप मंगाना चाहते हैं तो उसकी पी डी एफ भी अवेलेबल है और उसकी हार्ड कॉपी भी अवेलेबल है, तो आप मंगा सकते हैं। बट ऑफ कोर्स वो पेड है किताब। पहले कई सालों तक हमने उसकी पी डी एफ जो है फ्री में लोगों तक पहुंचाई, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसका इस्तेमाल कर सकें, उसे यूज़ कर सकें, उससे सीख सकें, है ना। फिर हमें लगा कि उसकी एक वैल्यू होनी चाहिए, क्योंकि जब जब तक किसी चीज़ की प्राइस नहीं होती ना, उसकी कोई कदर नहीं करता, वैल्यू नहीं करता है, बहुत लाइटली ले लेता है, फॉर ग्रांटेड ले लेता है। तो इसीलिए हमने कोशिश करी कि एक मिनिमल उसकी प्राइस रखी जाए, जो उस किताब की अगर कीमत की बात की जाए तो उससे कहीं वो तुलना नहीं कर कर सकते, इतनी गहरी किताब है, इतना नॉलेज उस किताब में है। तो आइए मैं जल्दी से आपको उसके बारे में बताता हूँ। स्क्रीन पर जैसा कि आप देख सकते हैं उसका थोड़ा सा एक पी डी एफ का ओवरव्यू है।
आ, ये आपको नज़र आ रही है Swarangini है, टाइटल आपने लोगो सामने आपको नज़र आ रहा है एस पी डब्ल्यू का, ये उसका उसका फ्रंट पेज है। फिर उसके बारे में थोड़ा थोड़ा बताया गया है कि ये किताब कैसे और किन्होंने बनाई है। ये उसका कंटेंट सेक्शन है। वैसे उसके कंटेंट्स के बारे में मैं पहले भी बता चुका हूँ कि उसमें शुरुआती जो पेजेस हैं उसमें तालों का ज्ञान है, अलग अलग तालें हमने उसमें दे रखी हैं जो प्रचलित तालें हैं, जैसे दादरा, रूपक, कहरवा, तीन ताल, एक ताल, झप ताल, ये जो बहुत प्रचलित प्रचलित तालें हैं इंडियन क्लासिकल में भी और लाइट म्यूज़िक में भी, तो उनके बारे में थोड़ा नॉलेज दिया गया है। जैसा कि हमारे सिलेबस अनुसार हम लय को प्रधानता देते हैं, प्रायोरिटी देते हैं कि पहले उसको आप सीखिए, उसके बाद आप आगे कुछ सीखिए, तभी आपको चीज़ें समझ आएंगी। तो एक एक पर्टिकुलर वीडियो मैं syllabus of Sangeet Pravah world के ऊपर भी बनाऊंगा जो इसी मंथ आपको नज़र आएगा, तो उसको आप देख लेंगे तो काफ़ी और आसानी आपको मिलेगी जानने को कि हम क्या सिखाते हैं। तो Swarangini के बारे में आप देख देख लीजिए इसका कंटेंट सेक्शन कि इसमें आगे तालें हैं, ताल की टेक्निक्स हैं, यानी लयकारियाँ हैं, कैसे ठा दुगुन तिगुन चौगुन करते हैं, या और भी टिपिकल जो लयकारियाँ हैं, आड़ कुआड़ बेआड़ कैसे की जाती है, सब उसमें दे रखा है। फिर Harmonium टेक्निक्स जो जो मैंने बताई हैं अपने वीडियोज़ में, वो उनका जिक्र है इसमें। इन सब पर ऑलरेडी वीडियो बन चुके हैं और ये उसका ही एक थ्योरेटिकल आपके सामने प्रूफ है कि आप इसको देखकर जो है रियाज कर सकते हैं ना। अगर वो वीडियो में तो वैसे हमने बताया हुआ ही है, अलंकार अगर कोई गाया तो उसमें भी लिखा है, डिस्क्रिप्शन में भी है, पर एक हार्ड कॉपी सामने रहती है, सॉफ्ट कॉपी एक कंपाइल्ड रहती है, तो आसानी रहती है। उसके बाद आप देखें बेसिक अलंकार जो उसमें है दस पेज के, जैसा कि हम बताते हैं गुरुजी ने, मेरे पिताजी ने जो उसमें कंपाइल किए हैं वो सारे हैं, बेसिक अलंकार हैं। उसके बाद तानपुरा की कुछ टेक्निक्स है कि तानपुरा पर कैसे गाना है। फिर कुछ क्वेश्चन आंसर्स होते हैं जो थ्योरी से रिलेटेड है, वो उसमें हैं। फिर उसमें रागें हैं जो आश्रित दस रागें आती हैं जो दस थाटों पर आधारित है। जैसे कि थाट हमारे दस थाट हैं, बिलावल, भैरवी, काफ़ी, खमाज, आसावरी, मार, मारवा, पूर्वी, तोड़ी, कल्याण, भैरव, है ना, भैरवी, ये जो थाट हैं इन्हीं पर आधारित जो रागें हैं, आश्रित जो रागें हैं वही रागें हैं, यानी कि बिलावल, भैरवी, यमन, कल्याण, भैरवी, भैरव, काफ़ी, खमाज, आसावरी, मारवा, पूर्वी, तोड़ी, यही दस रागें भी हैं। उसके बाद इनकी जन्य रागें जो बहुत सारी हो सकती हैं, है ना, तो उसके उससे एक दस रागों की एक सूची जिसमें कि आपको बंदिश भी मिलती है, सरगम गीत भी मिलती है, लक्षण गीत मिलता है, आलाप ताने मिलती हैं, है ना। और आगे की जो ये हमारा सिलेबस से रिलेटेड है, जैसे जैसे हमारे एपिसोडिक सीरीज़ है उसी से रिलेटेड हमने ये बुक भी बनाई है, तो जो जो उसमें गाया जा रहा है वो वो इसमें लिखा हुआ है, तो आपको बड़ी ही आसानी हो जाती है। सारी बंदिशें हैं, बिलास खानी, तोड़ी, कालिंगड़ा, भीमपलासी, देश दरबारी, सोहनी, बसंत, मुल्तानी, दुर्गा, श्याम कल्याण, अहीर भैरव, वृंदावनी, सारंग, रागेश्वरी, जौनपुरी, भटियार, बागेश्वरी, मधुवंती, बिहाग, कोमल ऋषभ, आसावरी, मारू बिहाग, नट भैरव, ये रागें अब तक हम सिखा चुके हैं एपिसोड्स में, उन्हीं का इसमें लिखित वर्णन है। उसके बाद गुरुजी यानी पिताजी का इसमें काफ़ी सारा एक इनकी थ्योरी म्यूज़िक को लेकर उस पर एक पन्ना है पूरा। फिर मॉर्निंग Vocal riyaz की टेक्निक्स हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ओमकार मंत्र, अलंकार, भैरव थाट के अलंकार, स्वर विस्तार की टेक्निक, ये सब इसमें दे रखा है। और मॉर्निंग की जो बंदिशें हैं वो, उसके बाद बीज मंत्र, उन सब के बारे में दे रखा है।
ऐसे धीरे धीरे अगर आप इसमें देखते जाएँ तो काफ़ी ही सारी डिटेल्स आपको मिल जाती हैं। तो अगर इसे आप लेना चाहते हैं, परचेज़ करना चाहते हैं तो whatsapp पे कांटेक्ट कीजिए और इस किताब की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। अगर आप हार्ड कॉपी मंगाना चाहें तो वो वहाँ लिख दीजिएगा। तो बस ये बताना चाह रहा था कि ये किताब जो है बहुत ही प्रेशियस है और आपके लिए बहुत मददगार ये किताब साबित होगी। मगर एक पॉइंट मैं हमेशा बोलता हूँ और वही पॉइंट बोल के मैं एंड करूँगा कि महज किताब लेने से कुछ नहीं हो जाएगा। सिर्फ किताब से आप संगीत नहीं सीख जाओगे, क्योंकि ये कोई तीस दिन में संगीत सीखने वाली किताब नहीं है, है ना, कि इसमें पंद्रह दिन में अंग्रेज़ी सीखने वाली जो मैनुअल बुक्स आती हैं ना, ये वो हेल्प बुक नहीं है। इस किताब को ख़रीद कर आपको एक गाइडेंस की आवश्यकता रहेगी ही रहेगी, है ना, कि आप कैसे, मैं एक एग्जांपल मैंने कुछ दिन पहले किसी को दिया था कि आप मान लीजिए आपका बच्चा सेवेंथ क्लास में पढ़ता है, तो सेवेंथ क्लास में जो सिलेबस चल रहा है वो सारा सिलेबस आप खरीद के घर पे ले आओ, तो घर बैठ के वो ये नहीं हो जाएगा कि वो किताबें पढ़ लेने से मैं पूरी सेवेंथ क्लास पास कर दूंगा। नहीं, एक टीचर, एक गाइड की आवश्यकता रहती ही रहती है, है ना। तो ये तब मुमकिन है जब आप ऑलरेडी बहुत कुछ सीख चुके होते हैं, उसके बाद आपको किसी गाइड की उतनी आवश्यकता नहीं रहती है, है ना। आप काफ़ी सारी चीज़ें खुद ही समझ जाते हैं। आज जैसे अगर मैं मेरी स्टेज बात करूं या मेरे साथ सीख रहे या मुझसे भी ज़्यादा आगे वाले जो स्टूडेंट्स हैं, वो लोग अगर कोई किताब उठाते हैं संगीत की और उसमें कोई बंदिश या कोई चीज़ दिखी है, तो वो बिना किसी गाइडेंस के आराम से एक बार तो समझ सकते हैं। फिर अगर उसमें डिटेल जाना है तो उसके लेवल के टीचर तक पहुंचना पड़ता है जो उस किताब के लेवल का है, यानी वो जो समझा सके पीएचडी लेवल का या फिर उससे भी ऊपर लेवल का। तो ये चीज़ होती है। लेकिन शुरुआती में तो गाइडेंस चाहिए ही चाहिए। तो हमारी ऑनलाइन क्लास चलती है, उसे भी आप ज्वाइन करें। हमारे वीडियोज़ हैं, उन सब के लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जो पूरी प्लेलिस्ट है कि Vocal सीखना है तो Harmonium सीखना है तो तालें सीखनी है तो उन सब की लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। तो बस ऐसे ही देखते रहें और जुड़े रहें हमसे, हम कुछ ना कुछ नया आप आप तक पहुँचाते रहेंगे। और संगीत स्वयंभू है, उसको पैदा होने दें, कॉपी ना करें, ओरिजिनल क्रिएट करें और अभ्यास करते रहें, रियाज करते रहें। ठीक है, रियाज ही आपका गुरु है। बस देखते रहें। मैं हूं Master Nishad और मैं बहुत खुश होता हूं आप लोगों की मदद कर कर, कुछ ना कुछ पहुंचा कर। तो बस ऐसे ही देखते रहें। शुक्रिया।